दोस्तों चीने सूपर किंग के लिए आईपिल के इस सीजन का सफर अब समाथ हो गया है रजिस्तान रोयल्स के खिलाब अंती मैच में भी यह टीम जीतने में असफल रही है हाला कि चीने सूपर किंग को कुछ ऐसे प्रतिभास साली युवा खिलारी मिले हैं जो आगे चल कर टीम के काफी काम आ सकते हैं और ऐसी ही एक खिलारी है मातिसा पतीराना जो स्रिलांका के निवासी है और इस बार के आईपिल सीजन में इन्हें गेंद बाजी करने का मौका भी मिला इसके बाद उन्होंने काफी लोगों को अपने गेंद के दमपन आकरशित भी किया है और टीम के कप्तान महेंदी सिंग धोनी ने इनके बारे में एक बड़ी बात कही है महेंदी सिंग धोनी ने कहा है कि हमारा मलिंका काफी अच्छा है और बलेबाजों के लिए इनकी गेदों को फार पाना बिलकुल भी आसान नहीं है इसके अलावा महेंदी सिंग धोनी ने मातिसा पतिराना के बारे में या भी कहा है कि वा चिन्ने सूपर किंग के लिए आगले सीजन में काफी महतपून गिरदार निभाने वाले हैं इतना बड़ा और अनुभावी दिकच एक युवा गेनबाज की इतने तारिफ कर रहा है तो इसका साप मतलब बनता है कि पतिराना में कुछ तो खास है देखना होगा कि या युवा खिलारी माहेंद सिंग दोनी दोरा दिखाये गए इस भरोसे पर कितना खरा उतरता है रजस्तन रोयल्स के खिलाब हुए मैच में चिन्ने सूपर किंग 5 विकेट से हार गई और मातर 8 अंकों के साथ इस टीम को IPL के इस सीजन को यही पर अलवीदा कहना होगा इस मैच में रवी चंदर अस्मिन प्ले आप दम मैच रहे जिनोंने 23 गेंदो में 40 रन की परी खेली और रजस्तन रोयल्स को लक्षे तक पहुँचाया और भी इसी तरह के informative वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल स्पोर्टी भारत को सस्क्राइब कर दे मिलते हैं और एक धासु वीडियो के साथ तब तक लिए खुच रहे हैं खुच या फैलाते रहे हैं थाइंस पो वोचिंग